अथ मूर्तिरहस्यम् ऋषिरुवाच ॐ नन्दा भगवती नाम या भविष्यति नन्दजा स्तुता सा पूजिता भक्त्या वशीकुर्याजगतर्यम। एक ऋषि कहते हैं, राजन, नंदा नाम की देवी जो नंद से उत्पन्न होने वाली हैं, उनकी यदि भक्तिपूर्वक स्तुति और पूजा की जाए तो वे तीनों लोकों को उपासक के अधीन कर देती हैं। एक कनकोत्तम कांते सा सुकांति कनकाम्बरा देवी कनकवर्णाभा कनकोत्तम भूषणा। दो उनके श्रीअंगों की कांति कनक के समान उत्तम है। वे सुनहरे रंग के सुंदर वस्त्र धारण करती हैं। उनकी आभा सुवर्ण के तुल्य है तथा वे सुवर्ण के ही उत्तम आभूषण धारण करती हैं। दो कमलांगुकुष्पाशाब्जलंकृत चतुर्भुजा इंदिरा कमला लक्ष्मी सा श्री रुक्मम्बुजासना। तीन उनकी चार भुजाएं कमल, अंकुश, पाश और शंख से सुशोभित हैं। वे इंदिरा, कमला, लक्ष्मी, श्री तथा रुक्ताम्बुजासना सुवर्णमय कमल के आसन पर विराजमान आदि नामों से पुकारी जाती हैं। तीन या रक्तदंतिका नाम देवी प्रोक्ता मयांग तस्याः स्वरूप वक्ष्यामि शृणु सर्वभयपहम। चार निष्पाप नरेश। पहले मैंने रक्तदंतिका नाम से जिन देवी का परिचय दिया है, अब उनके स्वरूप का वर्णन करूंगा, सुनो। वो सब प्रकार के भयों को दूर करने वाली हैं। चार रक्ताम्बरा रक्तवर्णा रक्त सर्वांगभूषणा रक्तायुधा रक्तनेत्रा रक्तकेशातिभीषणा। पांच रक्त तीक्ष्णखा रक्तदशना रक्तदंतिका पता नारीवानुरक्ता देवी भक्तम भजेत जना। छह वे लाल रंग के वस्त्र धारण करती हैं। उनके शरीर का रंग भी लाल ही है और अंगों के समस्त आभूषण भी लाल रंग के हैं। उनके अस्त्र, शस्त्र, नेत्र, सिर के बाल, तीखे नख और दांत सभी रक्तवर्ण के हैं, इसलिए वे रक्तदंतिका कहलाती और अत्यंत भयानक दिखाई देती हैं। जैसे स्त्री पति के प्रति अनुराग रखती है, उसी प्रकार देवी अपने भक्त पर माता की भांति स्नेह रखते हुए उसकी सेवा करती हैं। पाँच छह वसुधैव विशाला सा सुमेरुयुगलस्तनी दीर्घो लंबावत स्थूलो तावतीव मनोहरो। सात कर्क्षावतिकांतो तो सर्वानद प्योनिधि भक्तान संपाय देवी सर्वकामदुघो स्तनो। आठ देवी रक्तदंतिका का आकार वसुधा की भांति विशाल है। उनके दोनों स्तन सुमेरु पर्वत के समान हैं। वे लंबे, चौड़े, अत्यंत स्थूल एवं बहुत ही मनोहर हैं। कठोर होते हुए भी अत्यंत कमनीय हैं तथा पूर्ण आनंद के समुद्र हैं। संपूर्ण कामनाओं की पूर्ति करने वाले ये दोनों स्तन देवी अपने भक्तों को पिलाती हैं। सात आठ खड्ग पात्रम च मुसला लांगल च बिभर्ती सा आख्याता रक्तचामुंडा देवी योगेश्वरीति च। नौ वे अपनी चार भुजाओं में खड्ग, पानपात्र, मुसल और हल धारण करती हैं। यही रक्तचामुंडा और योगेश्वरी देवी कहलाती हैं। नौ अनया।
व्याप्तम खिल जगत्स्थावरंगमम इमा यह पूजयेद् भक्त्या स व्याप्नोति चराचरम। दस इनके द्वारा संपूर्ण चराचर जगत व्याप्त है। जो इन रक्तदंतिका देवी का भक्तिपूर्वक पूजन करता है वह भी चराचर जगत में व्याप्त होता है। दस भुक्त्वा भोगा यथाकाम देवी सायुज्यमाप्नुयात् अधीते य ईमन नित्यम रक्तदंत्या वपुहत्वं तम सा परिचरे देवी पत प्रियमिवोंगना। ग्यारह वह यथेष्ट भोगों को भोग कर अंत में देवी के साथ सायुज्य प्राप्त कर लेता है। जो प्रतिदिन रक्तदंतिका देवी के शरीर का ये स्तवन करता है उसकी वे देवी प्रेमपूर्वक संरक्षण रूप सेवा करती हैं, ठीक उसी तरह जैसे पतिव्रता नारी अपने प्रियतम पति की परिचर्या करती है। ग्यारह शाकंभरी नीलवर्णा नीलोत्पल विलोचना गंभीर नाभिस्त्रिवली विभूषित तनुद्री। बारह शाकंभरी देवी के शरीर की कांति नीले रंग की है, उनके नेत्र नीलकमल के समान हैं, नाभि नीची है तथा त्रिवली से विभूषित उदर मध्य भाग सूक्ष्म है। बारह सुकर्क्षस्मोतुंगवृत्पींघनस्नि मुष्टिन शिलीमुखापूर्ण कमल कमलाल्या। तेरह पुष्पपल्लवमूलाइफ्लाद्यम शाकसंचयम काम्यानंत्रसैर्युक्तं क्षुत्रन्मृत्युभयपहम। चौदह कार्मुक च स्फुरत कांति बिभ्रति परमेश्वरी शाकंभरी शताक्षी सा सैव दुर्गा प्रकीर्तिता। पंद्रह उनके दोनों स्तन अत्यंत कठोर, सब ओर से बराबर, ऊंचे, गोल, स्थूल तथा परस्पर सटे हुए हैं। वे परमेश्वरी कमल में निवास करने वाली हैं और हाथों में बाणों से भरी मुष्टि, कमल, शाक समूह तथा प्रकाशमान धनुष धारण करती हैं। वो शाक समूह अनंत मनोवांछित रसों से युक्त तथा क्षुधा, तृषा और मृत्यु के भय को नष्ट करने वाला तथा फूल, पल्लव, मूल आदि एवं फलों से संपन्न है। वे ही शाकंभरी, शताक्षी तथा दुर्गा कही गई है। तेरह पंद्रह विशोका दुष्ट दमनी शमनी दुर्तापदाम उमा गौरी सती चंडी कालिका साच पार्वती। सोलह वे शोक से रहित, दुष्टों का दमन करने वाली तथा पाप और विपत्ति की शांति करने वाली है। उमा, गौरी, सती, चंडी, कालिका और पार्वती भी वे ही हैं। सोलह शाकंभरी स्तुवन ध्यायंजप संपूजन नमन अक्षम श्नुत्ते शीघ्रम पानामृत फलम। सत्रह जो मनुष्य शाकंभरी देवी की स्तुति, ध्यान, जप और वंदन करता है वो शीघ्र ही अन्न, पान एवं अमृत रूप अक्षय फल का भागी होता है। सत्रह भीमापि नीलवर्णा सा दनष्ट्राद भासुरा विशालोचना नारी वृत्पीनप्योधरा अठारह चंद्रहासम च डमरू शिरः पात्रम च बिभ्रति एकवीरा कालरात्रि सेवोक्ता कामदा स्तुता। उन्नीस भीमा देवी का वर्ण भी नील ही है। उनकी दाढ़ें और दांत चमकते रहते हैं। उनके नेत्र बड़े बड़े हैं। स्वरूप स्त्री का है। स्तन गोल गोल और स्थूल हैं। वे अपने हाथों में चंद्रहास नामक खड्गा, डमरू, मस्तक और पानपात्र धारण करती हैं। वे ही एकवीरा, कालरात्रि तथा कामदा कहलाती और इन नामों से प्रशंसित होती हैं। अठारह उन्नीस तजोमंडल दुर्धर्षा भरामरी चित्रकांतिभूत चित्रानुलेपना देवी चित्राभरणभूषिता। बीस भरामरी देवी की कांति विचित्र अनेक रंग की है। वे अपने तेजोमंडल के कारण दुर्धर्ष दिखाई देती हैं। उनका अंगराग भी अनेक रंग का है तथा वे चित्रा विचित्र आभूषणों से विभूषित हैं। बीस चित्र भ्रमरपाणी सा महामारीति गीयते इत्येता मूर्त्यो देव्या या ख्याता वसुधाधिप। इक्कीस चित्र भ्रमरपाणी और महामारी आदि नामों से उनकी महिमा का गान किया जाता है। राजन, इस प्रकार जगन्माता चंडिका देवी की ये मूर्तियां बतलाई गई हैं। इक्कीस जगन्मातश्चंडिकायाः कीर्तिताः कामधेन्वः इदं रहस्यं परमः न वाच्यं कस्यचित्व्या। बाईस जो कीर्तन करने पर कामधेनु के समान संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करती हैं, ये परम गोपनीय रहस्य है। इसे तुम्हें दूसरे किसी को नहीं बतलाना चाहिए। बाईस व्याख्यान न दिव्यमूर्तीनां भीष्टफलदायक तस्मात् सर्वप्रयत्नेन देवी जप निरंतरम। तेईस दिव्य मूर्तियों का यह आख्यान मनोवांछित फल देने वाला है, इसलिए पूर्ण प्रयत्न करके तुम निरंतर देवी के जप आराधन में लगे रहो। तेईस सप्त जन्माजितर्घोरैर्ब्रह्महत्यास्मैरपि पाठमात्रेण मंत्राणामुच्यते सर्वकिल्बिषयाः। चौबीस सप्तशती के मंत्रों के पाठ मात्र से मनुष्य सात जन्मों में उपर्जित ब्रह्महत्या सदृश घोर पातकों एवं समस्त कलमशों से मुक्त हो जाता है। चौबीस देव्या ध्यान न मया ख्यात गुह्याद गुह्यत्रम महत् तस्मात् सर्वप्रयत्नेन सर्वकामफलप्रदम। पच्चीस इसलिए मैंने पूर्ण प्रयत्न करके देवी के गोपनीय से भी अत्यंत गोपनीय ध्यान का वर्णन किया है, जो सब प्रकार के मनोवांछित फलों को देने वाला है। पच्चीस एतस्यास्त्वं प्रसादेन सर्वमान्यो भविष्यसि सर्वरूपमयी देवी सर्वं देवीमयं जगत् अतोऽहं विश्वरूपा तान नमामि परमेश्वरीम इति मूर्तिरहस्यं संपूर्णम। उनके प्रसाद से तुम सर्वमान्य हो जाओगे। देवी सर्वरूपमयी है तथा संपूर्ण जगत देवीमय है, अतः मैं उन विश्वरूपा परमेश्वरी को नमस्कार करता हूँ।